Hello Dosto, welcome back to knowledge update YouTube channel. दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, अगर आपके पास कोई भी ऐसे youtube channel है जो आप चाहते हो youtube channel को हमेशा के लिए परमानेंटली डिलीट करने के लिए, लेकिन आपसे नहीं हो पा रहा है, तो youtube channel को हमेशा के लिए डिलीट कैसे कर सकते हो इस वीडियो में बताऊंगा। तो इस वीडियो को देखने से पहले एक रिक्वेस्ट है, जो वीडियो देख रहे हो इसी खुशी में वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके इसके साथ जो बेल है ये ऑल बेल पे आपको दबा के रख देना है। इसके साथ साथ जो वीडियो देख रहे हो कमेंट बॉक्स आएगा तो इसी कमेंट बॉक्स में एड ए कमेंट बॉक्स में आपको एक कमेंट कर देना है, वो यूट्यूब लिख देना है, यूट्यूब चैनल, उसके बाद लिख देना है delete youtube channel delete करके ये कमेंट कर देना है। ठीक है, जैसे ही कमेंट कर दो कमेंट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या होगा, अभी आपका यूट्यूब का channel delete करने के लिए जो भी आपका यूट्यूब का लॉगिन है तो यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। कर लेने के बाद यहाँ पे देखो जो कि यहाँ पे मैनेज वीडियोस, उसके बाद इस तरफ से तो आपको करना क्या होगा, ये जो गूगल अकाउंट देख रहे हो तो गूगल अकाउंट पे क्लिक कर देना होगा। ठीक है, गूगल अकाउंट पे क्लिक कर देने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है कौन सा youtube channel delete करना है। तो मेरे पास कुछ ईमेल है तो मैं यहाँ पे एडूटेक वाला एक चैनल है मेरा, जैसे इसमें डिलीट करूँगा तो यहाँ पे सिलेक्ट किया तो आपको भी सबसे पहले क्लिक करना है। कर देने के बाद होम पर्सनल इन्फो, उसके बाद डाटा एंड प्रिवेसी, तो आपको डाटा एंड प्रिवेसी में क्लिक कर देना है। उसके बाद बिल्कुल नीचे आ जाना है और जैसे नीचे आ जाओगे, नीचे आ जाने के बाद देख सकते हो जो कि कंटेंट सेव्ड फ्रॉम गूगल, जो कि यूट्यूब, तो आपको यूट्यूब पे क्लिक कर देना होगा। जैसे यूट्यूब पे क्लिक कर दोगे, यूट्यूब पे क्लिक कर देने के साथ साथ यहाँ पे देख पा रहे हो जो कि लोडिंग हो रहा है, तो आपको यहाँ पे इंतज़ार करना होगा। और यहाँ पे नीचे आ जाओ, नीचे आ जाने के बाद देख सकते हो जो कि यूट्यूब, ठीक है। उसके बाद देखो तीन नंबर पर डाटा एंड प्रिवेसी में आपको क्लिक करके थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है और करने के बाद एक ऑप्शन मिलता है जिसका नाम है ऐप्स एंड सर्विसेज। तो आपको यहाँ पे यूट्यूब दिखेगा, तो यहाँ पे गूगल प्ले दिखेगा, उसके बाद ये सारा दिखेगा। तो आपको ये जो एरो सिन देख रहे हैं content save to Google service, इसमें आपको क्लिक करना होगा। इसमें जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देख सकते हो गूगल डैशबोर्ड इस तरफ से आता है, डाउनलोड your data और डिलीट सर्विस। तो आपको डिलीट सर्विस पे क्लिक करना है। डिलीट सर्विस पे जैसे ही आप क्लिक करोगे, डिलीट सर्विस पे क्लिक करने के साथ साथ इस तरफ से delete service on your account, तो यहाँ पे नीचे आता है डिलीट योर गूगल अकाउंट। अगर डिलीट योर अकाउंट पे क्लिक करोगे तो आपको गूगल अकाउंट डिलीट करना है, हो जाएगा, लेकिन आपको जीमेल डिलीट नहीं करना है, youtube channel delete करना है। तो इसीलिए डिलीट ए सर्विस पे क्लिक करो। जैसे आप डिलीट ए सर्विस पे क्लिक कर दोगे, इसमें क्लिक कर देने के साथ साथ इस तरफ से लोडिंग होगा। तो सबसे पहले आपको कंफर्म करना होगा जो जीमेल है वो आपका है कि नहीं। जैसे कंटिन्यू कर दिया, कंटिन्यू कर देने के बाद मैं यहाँ पे मेरा फिंगरप्रिंट दे देता हूँ। दे देने के बाद अभी गूगल वाले वेरीफाई कर लेगा कि हाँ ये मैं ही हूँ, और यहाँ पे देख सकते हो जो कि वेरीफाई हो चुके हैं। और यहाँ पे यूट्यूब करके यहाँ पे आएगा, जो कि देख पा रहे हो यूट्यूब जीरो वीडियोस अपलोडेड। आपका यहाँ पे जो चैनल है शायद यहाँ पे बहुत सारे वीडियो होगा, तो आप यहाँ पे डायरेक्टली यहाँ पे डिलीट पे क्लिक कर देना है यूट्यूब का। जैसे डिलीट पे क्लिक कर दोगे, डिलीट पे क्लिक कर देने के बाद यहाँ पे देख सकते हो जो कि दो ऑप्शन आता है, I want to hide my channel और I want to permanently delete my content. तो इसमें क्लिक करो। इसमें क्लिक कर देने के बाद ये जो है टॉप फॉलोइंग will be इस तरफ से सारा का सारा सिलेक्ट कर देना है। कर देने के बाद डिलीट माई कंटेंट पे क्लिक कर देना होगा और जैसे क्लिक कर दोगे, कर देने के साथ यहाँ पे type in your email address, जो भी आपका ईमेल एड्रेस है, ये ईमेल एड्रेस है, इस ईमेल एड्रेस को यहाँ पे इस तरह से कॉपी करो। कॉपी कर देने के बाद इस ईमेल एड्रेस को यहाँ पे पेस्ट कर दो। पेस्ट कर देने के बाद डिलीट माई कंटेंट पे क्लिक कर दो। कर देने के साथ साथ अपडेटिंग हो रहा है और यहाँ पे your content is been deleted, मतलब कि आपका जो youtube channel है remove YouTube content, YouTube channel आपका डिलीट हो चुके हैं। तो आप उसके बाद डिलीट हो जाने के बाद आप बैक आ जाओ, बैक आ जाओ, बैक आ जाने के बाद यूट्यूब पे आओ और यूट्यूब पे आने के बाद यहाँ पे क्लिक करो। ये तो व्यू चैनल पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देख सकते हो चैनल सारा का सारा डिलीट हो गया। ठीक है, तो इसी तरह से जो है आप आपकी यूट्यूब में youtube channel को इस तरह से डिलीट कर सकते हो।